दोस्तों थंबनेल तो आपने देख ही लिया है दोस्तों। तो मेरे laptop में एक समस्या आ गया है, यहाँ पे चार्जिंग का जो परसेंटेज है ये बढ़ नहीं रहा है, जीरो पे जाके अटक गया है। भले ही मैं अपने laptop को एक दिन भी यहाँ पे चार्जिंग पे लगा के छोड़ दे रहा हूँ, फिर भी यहाँ पे एक परसेंट भी आगे नहीं जा रहा है, जीरो पे अटक गया है। तो मुझे लगा दोस्तों कि मुझे आपको भी इसके बारे में बता देना चाहिए, ठीक है। तो पहले बात करते हैं दोस्तों कि यह जो समस्या है यह आ क्यों रहा है। तो यह जो समस्या है यह दो ही वजह से आ रहा है, या तो हार्डवेयर प्रॉब्लम होगा या तो फिर सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम होगा। तो सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा पाँच या दस मिनट में ठीक हो जाएगा, और यदि हार्डवेयर प्रॉब्लम होगा तो फिर हमें अपने बैटरी को रिमूव करके उसको साफ सुथरा करके लगाना पड़ेगा। तो यह जो समस्या है दोस्तों यह दूर हो जाएगा। आपको बिल्कुल भी नहीं डरना है दोस्तों, आपको ऐसा नहीं सोचना है कि यह आपके laptop में आ गया है इसका मतलब आपका जो laptop है वो ख़राब हो रहा है या ख़राब हो ही गया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना है। या बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है यह समस्या। तो चलिए इसको फिक्स करके डायरेक्ट आपको बताते हैं कि इसको फिक्स कैसे करना है। तो दोस्तों इस बैटरी वाले प्रॉब्लम को फिक्स करने का मैं आपको कुछ तरीका बताता हूं। तो आपको करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले अपने laptop का जो कंट्रोल पैनल है इसको खोलना है। कंट्रोल पैनल खोलने के बाद यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा डिवाइस मैनेजर। तो इस डिवाइस मैनेजर में आपको क्लिक कर देना है, तो आपके कंप्यूटर का जो डिवाइस मैनेजर है ये ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे ऊपर में आपको दूसरे नंबर पे ही देखने के लिए मिल जाएगा बैटरी। तो इस बैटरी में आपको करना क्या है, क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दो दिखाएगा, तो दोनों को आपको करना क्या है दोस्तों, राइट क्लिक करके अपडेट ड्राइवर में क्लिक करके सर्च ऑटोमेटिकली पे क्लिक करके अपडेट कर देना है। आपके laptop का जो इंटरनेट है ये कनेक्ट होना चाहिए, दोनों को इसी तरह करना है, अपडेट कर देना है, ठीक है। अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको चेक करना है कि प्रॉब्लम जो है ये फिक्स हुआ या नहीं हुआ। पाँच से दस मिनट तक देख लेना है कि यहाँ पे परसेंटेज बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है। और यदि अपडेट करने के बाद भी दोस्तों ये प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता है तो हमें करना क्या है दोस्तों, सारे चीज़ को क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद दोस्तों हमें करना क्या है, क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना। अब हम करेंगे क्या, बायोस को ही अपडेट कर देंगे। यह जो समस्या है यह बायोस के कारण ही होता है। तो हम बायोस को अपडेट कैसे करेंगे, तो अपडेट करने का तरीका है कि आपका कंप्यूटर जो भी कंपनी का होगा उसी का असिस्टेंट हम जो है इंस्टॉल कर लेंगे अपने कंप्यूटर में। जैसे कि मेरा है एचपी का, तो हम एचपी असिस्टेंट के थ्रू से अपडेट करेंगे बायोस को। यदि आपका डेल का रहे तो आप डेल असिस्टेंट को जो है इंस्टॉल कर लीजिए और इसके थ्रू से कीजिए। यदि लेनोवो का है तो लेनोवो असिस्टेंट को इंस्टॉल कर लीजिए और इसके थ्रू से कीजिए। इसी तरह एसर का है तो एसर असिस्टेंट इंस्टॉल करके कीजिए। और यदि ये सारी चीज़ को आप इंस्टॉल करके नहीं करना चाहते हैं तो डायरेक्ट गूगल पे बायोस को आप डाउनलोड करके भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो डाउनलोड करने के लिए आपको करना क्या है, गूगल खोल के इंटेल डॉट कॉम लिख के आपको इंटर कर देना है, यदि आपका प्रोसेसर इंटेल का हुआ तो।
उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है डाउनलोड सेंटर, तो इस डाउनलोड सेंटर में आपको करना क्या है, क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है बायोस। यहाँ पे आपको लिखना है बी आई ओ एस, बायोस लिखना है। यहाँ पे लिखा नहीं रहा है, फिर से लिखते हैं बी आई ओ एस बायोस। उसके बाद एंटर करते हैं। एंटर करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह खुलेगा। तो हमें करना क्या है, यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में यहाँ पे बायोस है, तो हमें बायोस पे टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे ड्राइवर पे भी टिक कर देना है, ठीक है। दूसरे नंबर पे है बायोस और ड्राइवर में हमें करना क्या है, चेक कर देना, बॉक्स में करना है चेक। उसके बाद यहाँ पे आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसमें कर देना। मेरा है विंडोज टेन सिक्सटी फोर बीट, तो यहाँ पे मैं उसी में करता हूँ विंडोज टेन सिक्सटी फोर बीट, तो इसमें कर देता हूँ। यानी कि मैंने यहाँ पे तीन फिल्टर लगा दिया, बायोस, ड्राइवर और विंडोज टेन सिक्सटी फोर बीट। उसके बाद देखिए यहाँ पे अपने आप आ जाएगा, हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं। यहाँ पे देखिए सारा चीज दिखा रहा है, BIOS, driver, Windows ten sixty four bit. उसके बाद हम यहाँ पे ऊपर वाले में व्यू डिटेल में क्लिक करेंगे तो सारा इसका डिटेल यहाँ पे खुल के सामने आ जाएगा। देखिए आ गया है। यहाँ पर भी बोल रहा है कि ये विंडोज इलेवन में भी काम कर जाएगा, टेन में भी काम कर जाएगा, सिक्सटी फोर बिट में काम करेगा, ठीक है। तो इसको डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे डाउनलोड पे हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद एक्सेप्ट कर लेंगे तो यहाँ पे डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे दिखाते हैं आपको डाउनलोड हो रहा है या नहीं। तो देखिए यहाँ पे डाउनलोड हो गया। उसके बाद हम शो इन फोल्डर में क्लिक कर देंगे तो ये जहाँ भी सेव हुआ रहेगा वहाँ पे हमें लेके चला जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे ऊपर में हाईलाइट करा था। हमें करना क्या है दोस्तों, इसको रन कर देना। रन करने के लिए राइट क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा भी रन एज एडमिनिस्ट्रेटर का। देखिए यहाँ पे आ गया। तो हम करेंगे क्या, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद वेट करते हैं। उसके बाद यहाँ से यस कर देंगे दोस्तों। उसके बाद थोड़ा सा और वेट करेंगे। तो आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए दोस्तों। जिस तरह आप अपने कंप्यूटर में कोई भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हैं सेम वही प्रोसेस रहता है, ठीक है। तो मैं एचपी असिस्टेंट के थ्रू से इंस्टॉल करके आपको दिखाता हूँ। मेरे कंप्यूटर में एचपी असिस्टेंट है, मैं इसी से करूँगा क्योंकि यह सबसे बेस्ट होता है। यदि आप है सो असिस्टेंट के थ्रू से करेंगे तो आपका हंड्रेड परसेंट चांस रहता है कि एकदम एक्यूरेट ड्राइवर इंस्टॉल होगा। इसलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि आप भी असिस्टेंट के थ्रू से कीजिए। जिसका भी आपका जिस भी कंपनी का है, एचपी का है, डेल का है या लेनोवो का है या एसर का है, सभी का असिस्टेंट आपको मिल जाएगा। तो आप असिस्टेंट के थ्रू से कीजिएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो मैं एचपी असिस्टेंट के थ्रू से आपको करके बताता हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों मेरे कंप्यूटर में यहाँ पे एचपी असिस्टेंट जो है ये ओपन हो गया और यहाँ पे दिखा रहा है कि आपका बायोस अपडेट नहीं है। यहाँ पे जूम करके दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि आपका बायोस जो है ये अपडेट नहीं है। यहाँ पे बायोस का अपडेट आया है, क्या आप अपडेट करना चाहते हैं? यदि बायोस अपडेट नहीं रहेगा तो इस वजह से भी आपका जो बैटरी का परसेंटेज है वो नहीं बढ़ेगा। तो अपडेट करने के लिए इसको डाउनलोड करना पड़ेगा सबसे पहले। तो इस बॉक्स में आपको चेक करके यहाँ पे जो डाउनलोड लिखा हुआ है डाउनलोड एंड इंस्टॉल, यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे डाउनलोड एंड इंस्टॉल का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे क्लिक करके इसको सबसे पहले डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है, उसके बाद इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो आप वहाँ से भी कर सकते थे जहाँ पे मैंने आपको बताया कि इंटेल डॉट कॉम से आप डाउनलोड कीजिए और इंस्टॉल कर लीजिए, दोनों का सेम ही प्रोसेस है। यहाँ से मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि यहाँ से कोई गड़बड़ ना हो, एकदम सही ड्राइवर इंस्टॉल हो, क्योंकि बायोस का है, बायोस में कोई भी गड़बड़ नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका विंडोज खराब भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मेरा हो रहा है, तो मैं थोड़ा सा वेट करता हूँ। तो यहाँ पे डाउनलोडिंग कंप्लीट हो गया दोस्तों। उसके बाद ये एक्सेप्ट करने के लिए बोल रहा है, तो एक्सेप्ट करके इसको यहाँ से नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ से अगेन नेक्स्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे बायोस जो है ये अपडेट होना शुरू हो जाएगा। तो जब भी आप बायोस को अपडेट करेंगे तो आपको ध्यान ये रखना है कि पावर कट नहीं होना चाहिए, वरना आपका विंडोज करप्ट हो जाएगा, बीच में ही खराब हो जाएगा, ठीक है। तो आपको जो है पावर का ध्यान रखना है, यूपीएस लगा के रखना है ताकि पावर कट हो तो आपका कंप्यूटर शटडाउन अचानक से ना हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों अपडेट का ऑप्शन आ गया है। अब हम करेंगे क्या, नेक्स्ट पे क्लिक करके आगे जो प्रोसेस है उसको बढ़ा देंगे। तो यहाँ पे देखिए बता रहा है कि किस टाइप का हमारा होगा, यहाँ पे वार्निंग भी दे रहा है, बोल रहा है कि इस यहाँ पे आप पढ़ भी सकते हैं, जो मैंने आपको बताया वही चीज़ बोल रहा है कि पावर ओवर जो है ये होना चाहिए, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगा। तो हम यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करके नेक्स्ट कर देते हैं, क्योंकि मेरे में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो इसमें यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, कम से कम 10 से 15 मिनट का टाइम लगेगा। तो आपको वेट करना, आपको कुछ नहीं करना है, अब जो भी करेगा आपका कंप्यूटर खुद ब खुद कर लेगा। तो यहाँ पे दिखाते हैं आपको कि आगे का प्रोसेस कैसा होता है, क्योंकि यहाँ पे कंप्यूटर शटडाउन हो जाएगा। तो यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्ड तो होगा नहीं, तो आपको अब कैमरा के थ्रू से दिखाते हैं। तो अपडेट होने के बाद दोस्तों आपका जो कंप्यूटर है वो रीस्टार्ट होने लगेगा। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, बस पावर कट होने नहीं देना है। तो देखिए मेरा यहाँ पे कंप्यूटर रीस्टार्ट हो रहा है, तो थोड़ा सा वेट करते हैं। तो मेरा कंप्यूटर यहाँ पे रीस्टार्ट हो गया है दोस्तों। तो इस प्रोसेस में यहाँ पे थोड़ा टाइम लगेगा, 10 से 15 मिनट का टाइम लगेगा। तो आपको पेशेंस रखना है, आपको कुछ भी नहीं करना है, पावर कट होने नहीं देना है। यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है धीरे धीरे। देखिए फाइनली यहाँ पे मेरा कंप्यूटर स्टार्ट हो गया दोस्तों। तो मेरा जो बायोस है दोस्तों ये सक्सेसफुली अपडेट हो गया है। तो यहाँ पे चेक करते हैं कि जीरो परसेंटेज वाला प्रॉब्लम दूर हुआ या नहीं। तो यहाँ पे थोड़ा सा छोड़ना पड़ेगा, तो मैं थोड़ी देर के लिए वीडियो को पॉज कर देता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो मेरा जो प्रॉब्लम है दोस्तों ये दूर नहीं हुआ, देख सकते हैं यहाँ पे अभी भी जीरो ही दिखा रहा है। 10 से 15 मिनट हो गए फिर भी यहाँ पे जीरो ही दिखा रहा है। इसका मतलब साफ है दोस्तों कि यहाँ पे हार्डवेयर प्रॉब्लम है, सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम नहीं है। यदि सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम होता तो फिर बैटरी को अब मैंने अपडेट किया, बैटरी का ड्राइवर और बायोस को भी अपडेट किया, तो ये प्रॉब्लम दूर हो जाना चाहिए। हाँ एक चीज़ और है, यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करके आप देखिए कि यहाँ पे विंडोज़ का अपडेट तो नहीं आया है, यदि आया होगा तो उसे भी आप अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के बाद चेक कीजिए कि यहाँ पे ठीक हुआ या नहीं हुआ। यदि फिर भी नहीं दिखा रहा है, जो मैंने आपको तरीका बताया, इन तरीकों को अपनाने के बाद भी यहाँ पर फिक्स नहीं हो रहा है, तो फिर तो गारंटी के साथ मैं आपको बोल देता हूँ कि आपका जो है हार्डवेयर प्रॉब्लम है। जैसे मेरा यहाँ पे नहीं फिक्स हुआ तो मेरा हार्डवेयर प्रॉब्लम है। तब हमें करना क्या पड़ेगा दोस्तों, अपने laptop के बैटरी को खोलना पड़ेगा, यानी कि रिमूव करना पड़ेगा, उसके बाद उसको साफ करके लगाना पड़ेगा। तो यदि आप अपने बैटरी को रिमूव करना जानते हैं खोल के तो आप कर लीजिए, अब नहीं जानते हैं तो आपको किसी एक्सपर्ट से कराना पड़ेगा, क्योंकि बैटरी जो है वो सभी लोग खोलने नहीं सकते हैं। तो मैं जो हूँ दोस्तों, मैं इस चीज़ को दिखा नहीं सकता हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, ठीक है।